नमस्कार दोस्तों, आज हम आपको कुछ ऐसी एक्सरसाइज बताने वाले हैं जिनको रोजाना करके आप आसानी से अपने थाई फैट को कम कर सकते हैं। दोस्तों, अक्सर थाई फैट के बड़े होने की वजह से लेडीज ना ही शॉर्ट ड्रेस पहन पाती हैं और ना ही टाइट फिटिंग कपड़े। अक्सर लेडीज में कुछ हार्मोन्स के कम ज्यादा होने की वजह से भी थाई पर फैट इकट्ठा होने लगता है और इसे कम करना भी थोड़ा मुश्किल होता है क्योंकि यह धीरे-धीरे कम होता है। लेकिन ज्यादातर लेडीज को जिम जाने का समय भी नहीं मिल पाता है और ना ही कुछ एक्सरसाइज करने का। मगर यकीन मानिए, अगर आप रोजाना सिर्फ पांच एक्सरसाइज करते हैं तो आप उनकी मदद से आसानी से घर पर ही अपने थाई फैट को कम कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आप भी अपने बढ़े हुए थाई फैट की वजह से परेशान हैं और इसे जल्द से जल्द कम करके अपने थाई को पतला करना चाहते हैं तो इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें, क्योंकि आज हम आपको ऐसी असरदार एक्सरसाइज बताने वाले हैं जिनसे थाई फैट जल्दी से कम होगा। तो चलिए दोस्तों, देखते हैं कि वो एक्सरसाइज कौन-कौन सी हैं और आपको उनको कैसे करना है। एक, फ्रॉग बेंड एक्सरसाइज। दोस्तों, थाई फैट को कम करने के लिए यह एक्सरसाइज काफी आसान है, जिससे आसानी से फैट कम होता है और ये फ्लेक्सिबल होने के साथ-साथ अच्छी शेप में भी आ जाती है। अब देखते हैं कि इस एक्सरसाइज को आपको कैसे करना है। इस एक्सरसाइज को करने के लिए सबसे पहले आप जमीन पर एक मैट बिछाकर बिल्कुल सीधे लेट जाएं। अब आप अपने दोनों पैरों को ऊपर हवा में उठा लें। पहले दोनों पैरों को बिल्कुल सीधा ऊपर करें और दोनों की एड़ियों को आपस में मिला लें और फिर उसके बाद आपको दोनों पैरों को साथ में घुटनों से मोड़ते हुए नीचे लेके आना है। इस तरह से आपको अपने पैरों को ऊपर नीचे करते जाना है। शुरुआत में आपको इस एक्सरसाइज को 45 सेकंड्स तक करना है और फिर एक हफ्ते बाद आपको इसे बढ़ाकर एक मिनट तक के लिए करना है। इस एक्सरसाइज को करने के बाद आपको कुछ समय का रेस्ट लेके फिर अगली एक्सरसाइज करनी है। दो, ट्रायंगुलर लेग लिफ्ट एक्सरसाइज। दोस्तों, ये एक्सरसाइज भी थाई के फैट को कम करने के साथ ही बॉडी को फ्लेक्सिबल बनाने के लिए काफी अच्छी एक्सरसाइज है और अगर आप इन्हें रोजाना करते हैं तो आसानी से आप अपने बढ़े हुए थाई फैट को कम कर सकते हैं। अब देखते हैं कि इस एक्सरसाइज को आपको कैसे करना है। इस एक्सरसाइज को करने के लिए सबसे पहले आप जमीन पर एक मैट बिछाकर लेट जाएं। अब आपको अपनी एक हाथ की कोहनी को जमीन से लगते हुए अपनी अपर बॉडी को ऊपर उठाना है, जिसके बाद आपके कंधे और आपका सर बिल्कुल सीधा रहना चाहिए और आपकी अपर बॉडी का वजन आपकी कोहनी पर आना चाहिए। इसके बाद आप अपने एक पैर को हवा में बिल्कुल ऊपर कर लें और उसे अपने दूसरे हाथ से पकड़ लें। इसके बाद आपको अपने दूसरे पैर को ऊपर उस पैर तक लेके जाना है। इस तरह से आपको अपने पैर को ऊपर नीचे करते जाना है। एक पैर से करने के बाद आपको दूसरे पैर से भी इसी तरह इस एक्सरसाइज को करना है। ध्यान रहे कि जो पैर आपका ऊपर हवा में होगा उस पैर को आपको बिल्कुल सीधा रखना है। शुरुआत में आपको इस एक्सरसाइज को दोनों पैरों से 45-45 सेकंड तक करना है और फिर एक हफ्ते बाद आप इसे बढ़ाकर दोनों पैरों से एक-एक मिनट तक के लिए करें। इस एक्सरसाइज के बाद भी आपको कुछ सेकंड का ब्रेक लेके फिर अगली एक्सरसाइज करनी है। तीन, हाई नी चॉप्स एक्सरसाइज।
दोस्तों, इस एक्सरसाइज को करते समय आपके शरीर की काफी सारी मसल्स एक साथ काम करती हैं और शरीर के काफी हिस्सों से फैट को भी कम करती हैं और बॉडी को फ्लेक्सिबल बनाती हैं। अब देखते हैं कि आपको इस एक्सरसाइज को कैसे करना है। इस एक्सरसाइज को करने के लिए आप सबसे पहले बिल्कुल सीधे खड़े हो जाएं। ध्यान रहे कि आपका सर, कंधे और कमर सब बिल्कुल सीधे रहना चाहिए। अब आप अपने एक पैर को सामने की तरफ ले जाएं, जबकि दूसरे पैर को पीछे की तरफ सीधा करके रख लें। अब पहले आपको इस पैर को बिल्कुल पीछे रखना है और फिर उसको आगे की तरफ और ऊपर की तरफ लाके उसे अपने हाथों से टच करवाना है और फिर वापस पीछे की तरफ ले जाना है और ऐसा ही आपको बारी-बारी से करते जाना है। साथ ही आप अपने हाथों को भी आपस में जोड़ लें और फिर उनको ऊपर नीचे करते रहें। इसी तरह से आपको इस एक्सरसाइज को 45 सेकंड तक करना है और फिर उसके बाद आपको कुछ देर का ब्रेक लेके फिर अगली एक्सरसाइज करनी है और फिर एक हफ्ते बाद आप इस एक्सरसाइज को ज्यादा देर तक के लिए भी कर सकते हैं। चार, फोर आर्म प्लैंक एक्सरसाइज। दोस्तों, तेजी से कैलोरी बर्न करने के लिए फोर आर्म प्लैंक सबसे बेहतरीन एक्सरसाइज में से एक है। यह आपकी पेट की मांसपेशियों पर काम करती है और इसे रोजाना करने से आपका वजन तेजी से कम होता है। साथ ही आपका पेट भी टोन होकर अंदर चला जाता है और थाई फैट भी कम हो जाता है। अब देखते हैं कि इस एक्सरसाइज को आपको कैसे करना है। फोर आर्म प्लैंक करने के लिए सबसे पहले आपको पुशअप की पोजीशन में आना है, लेकिन आपको अपनी हथेलियों के बजाय कोहनी के बल पर शरीर को टिकाकर रखना है और अपनी बाजुओं को सिर की ओर मोड़ें। कोहनी पर शरीर का सारा भार रखें। अब अपने पैरों को सीधा रखते हुए कोर मसल्स को टाइट करें। अपने ग्लूट्स को स्क्वीज करें और इस पोजीशन को तब तक होल्ड करें जब तक कर सकते हैं। शुरुआत में इस एक्सरसाइज को भी आपको पांच बार करना है और फिर एक हफ्ते बाद आप इसे बढ़ाकर दस बार भी कर सकते हैं। इस एक्सरसाइज को करने के बाद आपको कुछ देर का ब्रेक लेके फिर अगली एक्सरसाइज करनी है। पांच, बैकवर्ड रीच एक्सरसाइज। दोस्तों, ये एक काफी असरदार एक्सरसाइज है जिसे आप घर पर ही आसानी से कर सकते हैं और इसका असर आपके कंधों पर भी होता है और साथ ही इससे belly fat भी कम होता है और इसका असर आपके थाई के फैट पर भी पड़ता है, जिससे थाई फैट धीरे-धीरे कम होने लगता है। इसीलिए ये थाई फैट के लिए काफी अच्छी एक्सरसाइज है। अब देखते हैं कि इस एक्सरसाइज को आपको कैसे करना है। इस एक्सरसाइज को करने के लिए पहले आप जमीन पर एक मैट बिछाकर बैठ जाएं। अब आपको अपनी अपर बॉडी को बिल्कुल सीधा रखना है और उसके बाद आपको अपने दोनों हाथों को पीछे की तरफ लेके जाना है। एक हाथ को अपने कंधे के ऊपर से पीछे ले जाएं और दूसरे हाथ को अपनी कमर की तरफ से पीछे ले जाएं।
और फिर पीछे ले जाके अपने दोनों हाथों को जोड़ लें। कुछ सेकंड तक ऐसे रखने के बाद हाथों को वापस आगे ले आएं। फिर उसके बाद दोबारा से हाथों को पीछे ले जाके इस एक्सरसाइज को करें। ऐसे आपको इस एक्सरसाइज को 10 बार करना है और फिर एक हफ्ते बाद आप इसे बढ़ाकर 15 बार करें। तो दोस्तों, ये है कुछ ऐसी एक्सरसाइज जिनको रोजाना करके आप आसानी से अपने थाई फैट को कम कर सकते हैं। लेकिन ध्यान रहे कि अगर आप इसे हमेशा तक के लिए कम करना चाहते हैं तो इन एक्सरसाइज को कुछ समय करके ना छोड़ें, बल्कि इन्हें लगातार लंबे समय तक करते रहें और इसके साथ ही हेल्दी डाइट लेने की भी कोशिश करें। तो दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। हमें उम्मीद है कि आप इन सभी एक्सरसाइज को जरूर फॉलो करेंगे और साथ ही हमें अपनी अपनी राय comment करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे और आप ऐसी ही और भी एंटरटेनिंग वीडियोस देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल Gyani-Ji Health को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना न भूलें ताकि आपको लगातार हमारे चैनल से जुड़े सभी अपडेट्स मिलते रहें। तब तक के लिए धन्यवाद।